नमस्ते everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का फिर से मेरे चैनल पे स्वागत। अभी हम डिस्कस कर रहे हैं सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग के top class most important find the output based MCQs, जो कि किसी भी तरीके से यदि आप C plus plus based examination की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाले हैं आपके लिए। सेशन स्टार्ट करने से पहले एक बात और ये कि ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग के आपके एग्जाम के मद्देनज़र यदि आप कंप्यूटर साइंस बेस्ड किसी भी तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए ऑलरेडी MCQs बना के रखे हुए हैं, उसके डिफरेंट वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल हैं। उन सभी का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, इंडिविजुअल वीडियोस का, साथ ही साथ प्लेलिस्ट का भी। आप वहां से जाके उन सभी वीडियोस को जरूर देखिए, या तो इस सेशन को देखने के दौरान या इस सेशन को देखने के बाद में। अब सेशन स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात यह भी कि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please don't forget to subscribe my channel as well. और बाकी तमाम जानकारी के लिए भी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करिएगा, चाहे वो MCQ हो, चाहे कोई कॉन्सेप्ट वीडियो हो, चाहे वो नोट्स की बात हो, चाहे वो एक्सरसाइज की बात हो, प्रोजेक्ट की बात हो, किसी भी तरह की। अब पहले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर यह बोलता है कि what will be the output of this given code. अब कोड क्या लिखा हुआ है कि इसने कैरेक्टर वेरिएबल लिया सी एच, उसके बाद इसने सी एच में ए प्लस टेन कर दिया। अगर ऐसा करेगा तो सी एच का आउटपुट क्या होगा? देखिए, कैर वेरिएबल जब आप सी प्लस प्लस में लेते हैं तो जैसे यहाँ पे सी एच लिया तो ये सी एच एक्चुअली तो स्टोर करेगा एक कैरेक्टर को, उसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन इंटरनली जो आपका सिस्टम है वो इसे नंबर के फॉर्म में क्या करता है, ट्रीट करता है। एंड हेंस what happens कि जब आप इस ए को लेंगे तो वो इस ए का जो you know ASCII representation है that is 65, उसे एक्चुअली फर्दर ट्रीट करता है। सो, अगर आप इस 65 में 10 को ऐड करेंगे तो this will become what your 75, और 75 का अगर आप एस की you know value देखेंगे अगेन वापस अपने कैरेक्टर के फॉर्म में, तो this will become what your K. So इसका जो करेक्ट आंसर होगा that will be your option number B. एक बार मैं आपको इसे रन करके भी दिखाता हूँ। You can see this is my Python code. मैं थोड़ा सा इसे एनलार्ज कर दूं, अभी आपको ये दिख रहा होगा। मैं इसे एक बार आपके साथ रन करके दिखाता हूँ। आप नोटिस करेंगे यहाँ पर ये रिजल्ट आपको क्या दिखा रहा है, के दिखा रहा है। So this is how we can understand this question का answer. Let's move to the next question. यदि आप भी बिहार शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं, खासकर BPSC PGT computer science की, तो आप अपनी प्रैक्टिस के लिए मेरी इस ई बुक, जिसमें कि मैंने 1100 से ज़्यादा MCQs आपके लिए तैयार किए हैं, उसे आप परचेस कर सकते हैं मात्र दो सौ उनतालीस रुपये में। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इस ई बुक में बीपीएससी का जो सजेस्टेड सिलेबस है उसे हमने पूरी तरह से कवर किया है। आप अपनी स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे, चाहे वो सी प्लस प्लस हो, चाहे वो पाइथन प्रोग्रामिंग हो, चाहे वो कंप्यूटर नेटवर्क हो, चाहे एसक्यूएल हो, बुलियन अलजेब्रा हो या कंप्यूटर सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन, एक एक चैप्टर को हमने चैप्टर वाइज या चैप्टर में डिवाइड करके उसके MCQs को आपके लिए प्रिपेयर किया है। इस ई बुक को परचेस करने के लिए गूगल क्रोम में आप मेरी वेबसाइट ओपन करें techtipnow डॉट इन। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे, इसके पहले ही पेज में आपको बिहार शिक्षक भर्ती जो अभी मैं जिस बुक की बात कर रहा हूँ उसे आप परचेज कर सकते हैं। इसका डाउनलोड ई बुक का ऑप्शन आपको यहाँ से मिल जाएगा। आप इसमें क्लिक करेंगे तो आप मेरे इंस्टा मोजो के स्टोर पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। कुछ इस तरह से आपको स्क्रीन आएगा जहां से आप इसे टू थर्टी नाइन रुपी देके परचेस कर सकते हैं। जैसे ही आप परचेस करेंगे ये बुक आपके पास डाउनलोड हो जाएगी। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आने से आप हमें ईमेल के जरिए कांटेक्ट भी कर सकते हैं और साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक अवेलेबल हो जाएगा, वहां से भी जाकर आप इसे परचेस कर सकते हैं। यहाँ पर यह बोलता है कि look at the following code and identify which line और लाइंस will cause error. अभी आप देखिए इंट मेन लिया, फ्लोट क्लास लिया और इसकी वैल्यू डाली 12.6, then float y, then y का मॉड किया, then सी आउट वाई किया, देन रिटर्न 0 किया। Now if you look at this code, देखिए हम कोई भी वेरिएबल जब डिक्लेयर करते हैं तो it should, it should be actually user defined. आप कोई भी सिस्टम डिफाइंड कीवर्ड को यहाँ पे इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्लास एक कीवर्ड है तो ऑब्वियसली लाइन 1 जो होगा वो आपको एरर प्रेजेंट करेगा। फ्लोट 5 इज ओके। अब आपने चूंकि ऑलरेडी यहाँ पे क्लास लिया तो एक तो वैसे ही इसमें एरर आ जाएगा। हालांकि कंपाइलर की अगर आप बात करें तो वो आपको पहले ही लाइन में अटका देगा, लेकिन साथ ही साथ वो इसको भी आपको बताएगा। सो लाइन 1 के साथ ये लाइन 3 में भी आपको एरर प्रेजेंट करेगा। सी आउट अगर वाई को देखें तो ये बिल्कुल फाइन है, अगर आप रिटर्न करें तो वो भी बिल्कुल फाइन है, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम वाली बात मुझे दिखाई नहीं दे रही है। So for me it is line 1 and line 3। So इस बेस पे अगर हम देखें तो it will show you what, यहाँ पर ये बोथ ए एंड बी लिखा हुआ है which is line number 2, which I don't think ये करेक्ट होगा। It should be actually both A and C. So overall इस क्वेश्चन को अगर आप देखें, मकसद ये है इस क्वेश्चन में एरर कहाँ आ रहा है तो लाइन 1 में आ रहा है और लाइन नंबर 3 में आ रहा है, राइट। हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये बोलता है कि what would be the output of this code. अभी आपने तीन वेरिएबल लिए ए बी सी, यहाँ पे ए की वैल्यू आपने डाली 0, बी में डाला 4, सी में डाला 5। इसके बाद ये एक्सप्रेशन है, इसको सॉल्व करने से ए की वैल्यू क्या आएगी। अभी आप देखें यहाँ पे लिखा हुआ है प्लस सी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सीधे सीधे होगा 5। इसके बाद में यहाँ पे माइनस है, देन प्लस प्लस बी, मतलब पहले आपका बी का वैल्यू इंक्रीमेंट होगा, so it will become what your 5, सबसे पहले यही एग्जीक्यूट होगा, and after that it will take the value of this c as 5, ये इसको डिवाइड करेगा, so this will be plus 5 minus you can say 1 and it will become what your 4। So the answer would be what your 4। So this is how we can get the answer. I move to the next now. यहाँ पर ये बोलता है कि ये आपका एक्सप्रेशन है और ये एक्चुअली आपका कंडीशनल ऑपरेटर है, मतलब आपने यहाँ पर इफ स्टेटमेंट को लगाया हुआ है और उसकी बेसिस पे इसका रिजल्ट हमें निकालना है।
अभी आपने x की वैल्यू डाली 20, so it is like you know 20 is not equal to, bracket में ये हो जाएगा 20 इक्वल टू, मतलब it should be x actually, so equal to what minus minus x, मतलब फिर से यहाँ पर ये वैल्यू यू नो रिड्यूस होगी 19 से, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 19 आ गई। अब इसके आगे का एक्सप्रेशन बाद में सॉल्व करते हैं, ये कंडीशनल ऑपरेटर, तो ये मेरी कंडीशन होगी। So this is 20 is not equal to what we can say 19, so ये कंडीशन हो गई मेरी ट्रू, और जब ये ट्रू होगी तो इसका जो पहला पार्ट है ये इसे रिटर्न करेगा। So the answer would be what, option number A. हम आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं। It is saying that functions are always delimited with, delimited मतलब फंक्शन हमेशा एंड किसके द्वारा होते हैं, कोई भी फंक्शन की पहचान क्या होती है उसके पैरेंथेसिस। तो इसका मतलब इसका जो आंसर आएगा that is simply option number B. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है what will be the result of this following program. अभी आप देखें ये कोड लिखा हुआ है, अगेन ए की वैल्यू 5 है, बी की वैल्यू 2 है, सी का कोई भी वैल्यू नहीं है, ये एक्सप्रेशन डला हुआ है। अभी हमने कॉमा लगा के दो एक्सप्रेशन को रखा है, मतलब ये दोनों ही सॉल्व होंगे, पहले के बाद दूसरा, और जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो मेरे सी में स्टोर होगा। ए की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर, a plus b, so it will be what five plus two equal to seven, मतलब ए में आ गया 7। Now b equal to seven upon b की वैल्यू कितनी है 2, because it is what integer, तो ये जब इसको डिवाइड करेगा so the value will be 3, और ये 3 जो होगा हमारे किसमें असाइन हो जाएगा, हमारे सी में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is option number C 3, right. आगे बढ़ते हैं। आपकी जानकारी के लिए और एक बात बता दूं कि अगर आप बीपीएससी वगैरह की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या EMRS के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसका भी you know more than 1000 MCQ का ई बुक अवेलेबल है मेरे, जिसे कि आप परचेस कर सकते हैं। उसकी डिटेल जानकारी भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लेकिन एक और बात, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा, ना सिर्फ बुक के लिए बल्कि डिफरेंट टॉपिक्स के MCQs के लिए, नोट्स की एक्सरसाइज सभी के लिए, खासकर सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग के बाकी जो MCQs हैं उन्हें भी देखने के लिए। हम अब बात कर रहे हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 7 की। अब यहाँ पर यह बोलता है कि देखें आप, इसका आउटपुट हमें प्रेडिक्ट करना है। ये तो हेडर्स वगैरह हो गए, यहाँ से हमारा मेन कोड स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो हम सीधे इसको सॉल्व करते हैं। अभी देखो डिफाइन कर रहा है सबसे पहले, देखिए हैश डिफाइन क्या है, ये जनरली तो हमारे दिमाग में रहता है कि हम इसकी हेल्प से कांस्टेंट को डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन हम अपने फंक्शन को भी तो यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं, हम किसी स्टेटमेंट को भी तो अपना नाम दे सकते हैं, राइट। तो अभी हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अपना खुद का फंक्शन है उसे डिफाइन कर रहे हैं, उसके अपना नाम दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो सेट ऑफ स्टेटमेंट को ही हम अपना नाम देने की बात कर रहे हैं। अब सबसे पहले ये प्लस डिफाइन हो रहा है, उसमें बाद में आ जाते हैं। इसकी वैल्यू जो एक्स एज इट इज रहेगी, फिर यहाँ पे हमने माइनस को डिफाइन किया, ये उसका एक्सप्रेशन है, ठीक है। अभी हम यहाँ पे कोड देखते हैं, एक्स की वैल्यू 8 लिया गया और y है, y में इस माइनस को कॉल करने से जो आंसर आएगा वो स्टोर करेंगे। तो जैसे ही ये कोड एग्जीक्यूट होगा तो ये यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट होगा हमारे इस माइनस के डेफिनेशन में जो हमने डिफाइन के साथ लिखी हुई है।
अब जैसे ये आएगा तो इसके अंदर का जो स्टेटमेंट होगा वो होगा ये वाला। So this will be minus minus eight, उसके बाद में ये प्लस लगा के कर देगा, ये मेथड कॉल करेगा प्लस एक्स। तो जब ये माइनस माइनस एट करेगा तो ऑटोमेटिकली इस एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन। तो यहाँ पर एक्चुअली पास हो जाएगा हमारा सेवन। तो जैसे ये सेवन होगा तो ये अपनी इस डेफिनेशन को कॉल करेगा, तो ये सिंपली क्या करेगा यहाँ पे रिटर्न सेवन। सो जो माइनस माइनस एक्स था वो तो ऑलरेडी मेरा सेवन हो गया, प्लस इस प्लस एक्स का जो वैल्यू रिटर्न होगा वो होगा सेवन, और जब आप इन दोनों को ऐड करेंगे so this will become what your fourteen. तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा आप देखें यहाँ पर, that is your option number C. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये बोलता है कि आउटपुट निकालें इस कोड का if the given condition is true. Look at the following code written to exit from the program. If the given condition is true then predict the output. अभी आप देखो x की वैल्यू टू डाला, two equal to two true हो गया। हमने क्या कर दिया, प्रोग्राम से एग्जिट कर दिया इस फंक्शन को लगा के। लेकिन खास बात यह है कि यहाँ पे डाला हुआ है वन। देखिए जब आप एग्जिट फंक्शन लगाते हैं सी प्लस प्लस में तो उसके अंदर आप एक आर्गुमेंट पास करते हैं एक नंबर के फॉर्म में, जो ज़्यादातर या मोस्ट ऑफ द टाइम आपने जीरो रखा होगा। अब ये जीरो डालते हैं तो ऑब्वियसली प्रोग्राम क्या हो जाता है हमारा, टर्मिनेट हो जाता है। लेकिन जब आप एग्जिट वन करेंगे तो भी प्रोग्राम हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से टर्मिनेट हो जाएगा। द थिंग इसकी फिर इसमें डिफरेंस क्या है, आप कोई भी नंबर ले सकते हैं, ले सकते हैं। जीरो का मतलब होता है कि सक्सेसफुल टर्मिनेशन, आपके सिस्टम को यह मैसेज जाता है कि ये प्रोग्राम का जो टर्मिनेशन है वो बहुत ही सक्सेसफुल रहा। लेकिन जब आप एग्जिट वन करते हैं तो सिस्टम को ये समझ में आता है कि ये एक कहीं ना कहीं एबनॉर्मल टर्मिनेशन वाली बात हो रही है। तो टर्मिनेशन होगा लेकिन एबनॉर्मल टर्मिनेशन होगा। सो, इस क्वेश्चन का आंसर होगा program will exit with abnormal termination. So the answer would be option number B. इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर यह बोलता है कि अगेन आप आउटपुट प्रेडिक्ट करिए। यहाँ पर कैरेक्टर है थ्री टू। अब थ्री टू का मतलब क्या हुआ, ये पहला हो गया जीरो, ये दूसरा हो गया वन, ये तीसरा हो गया टू, ठीक है, सॉरी ये टू है, और यहाँ पर ये इनके दो पार्ट्स हैं, ये है जीरो वन। तो आप जब इन वैल्यूज को डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टी एच ई टी आई, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका नल आ जाएगा। अब अगर आप सी आउट एक्स जीरो करोगे तो क्या होगा, देखिए ये तो मैंने आपकी सहूलियत के लिए बताया, कंप्यूटर की मेमोरी में तो ये सीक्वेंस में ही क्या होंगे, डाटा स्टोर होंगे। हो सकता है, हालांकि उसकी इंडेक्सिंग होगी कि जीरो जीरो होगी, जीरो वन होगी, जीरो टू एंड सो ऑन होगी। अब जब आप एक्स जीरो को प्रिंट करोगे तो वो ऑब्वियसली इस पहले एलिमेंट को तो उठाएगा, लेकिन वो यहीं पर नहीं रुकेगा, वो चलेगा कब तक, जब तक उसको बैकस्लैश एन या सॉरी नल कैरेक्टर नहीं मिलता है। तो इस सिचुएशन में ये क्या करेगा, इस पूरी ही वैल्यूज को डिस्प्ले करेगा, that is T H A T I.
तो ये तो डिस्प्ले होगा। उसके बाद जब एक्स वन ज़ीरो करोगे तो जो भी वन ज़ीरो वाली पोजीशन थी, जैसे ये यहाँ पर वन ज़ीरो था, तो आप देखें यहाँ पर वन ज़ीरो में क्या है हमारा ई, तो ये क्या करेगा, इंडिविजुअल वैल्यू को रिटर्न करेगा। So the answer would be option number A. This is how we can get the answer of this question. हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर ये बोलता है कि predict the output of this given code. अभी आपके स्क्रीन पे आई लिया, अब ये आई ग्लोबल डिक्लेयर हो गया, आई की वैल्यू पाँच है, जीरो तक चलेगा, आई माइनस माइनस, और उसके बाद इसने सेमी कॉलन डाला हुआ है। देन सी आउट ए किया, देन सी आउट आई किया, तो क्या आंसर आएगा। देखिए इस कोड को अगर आप देखें, जब कोई भी फॉर लूप आप लगाते हैं उसके अंदर कुछ भी हो, एंड पे अगर सेमी कॉलन हो जाता है, इसका मतलब ये है कि इसके अंदर अगर कोई भी स्टेटमेंट लिखा होगा या आपका सिस्टम ये समझता है कि इसका मतलब ये है कि इसमें कोई भी इंटरनल स्टेटमेंट नहीं है, there is no internal statement, लेकिन जो लूप का वैल्यू है, काउंटर जो आपने लिया है, जितनी भी कंडीशन दी है वो पूरा का पूरा इटरेट होगा, लेकिन बिना किसी स्टेटमेंट के एग्जीक्यूशन के। एंड हेंस व्हाट हैपेंस कि ये पाँच से चालू होगा, पाँच चार तीन दो एक जीरो, तो आई की वैल्यू जैसी जीरो होगी ये फॉल्स होगा, उसके बाद ये रिपीटेशन क्लोज हो जाएगा, बाहर आएगा। तो ये जो सी आउट ए स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा है ये एक एक्सटर्नल स्टेटमेंट के रूप में ट्रीट किया जाएगा। तो ये पहले तो इस ए को डिस्प्ले करेगा ही करेगा कि जो कि हमने डायरेक्ट ऐसे ही लिखा हुआ है, और आई की वैल्यू मैंने बोला कि वो जीरो हो जाएगी, तो इस बेस पे इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is A zero, that is option number C. So this is how we can get the answer of this question. हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर ये, ये हमारा क्वेश्चन बोलता है, सबसे पहले हमारे पास ये फ्लोट वेरिएबल है, उसके बाद में हमने यहाँ पर कैरेक्टर एरे लिया, उसी को इनिशियलाइज भी किया। तो कैरेक्टर एरे है तो ये ठीक है, ये भी ठीक है, नल को भी इसमें एक्सेप्ट किया जा सकता है और वो उसका जो काउंटिंग होगा वो वन बाइट का होगा। सवाल ये पैदा होता है कि ये जो ट्वेल्व है, देखिए यहाँ पर ये ए जो है एक्चुअली वो इस वेरिएबल की बात कर रहा है, ठीक है। ट्वेल्व एक इंटीजर है तो इसे भी ये क्या करेगा, वन बाइट काउंट करेगा। और जो फ्लोट यहाँ पे इसने लिया है ट्वेल्व पॉइंट जीरो, आइडियली ये वेरिएबल जो होगा चार बाइट का होता है, लेकिन जब आप कैरेक्टर एरे में उसको डालेंगे तो वो यहाँ से डेप्रिकेटेड हो जाएगी उसकी साइज और ये कन्वर्ट हो जाएगा क्या, वन बाइट में। कुल मिला के कैरेक्टर एरे आपने लिया, उसके अंदर जो भी वैल्यू आपने डाली वो सब इंडिविजुअली एक बाइट का स्पेस ऑक्यूपाई करेगी एंड हेंस इसका जो टोटल लेंथ होगी one two three four and five. तो इसका जो आंसर आएगा that is option number A five, right. आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये बोलता है कि evaluate the following output of given expression for this value ten, five and eleven. अब इस एक्सप्रेशन को देख लेते हैं। यहाँ पर ये बोलता है ten is greater than equal to five, इसके बाद यहाँ पे डाला और नॉट इक्वल टू ब्रैकेट में पहले है C C that is eleven double equal to B मतलब फाइव ब्रैकेट क्लोज एंड लगा के यहाँ पर इसने बोला C is less than A that is eleven is less than ten तो पहले तो ये देखो लेफ़्ट का ब्रैकेट है, ठीक है तो ये ten is greater than greater than equal to five तो ये तो सही है तो ये क्या हो गया मेरा ट्रू हो गया। और लगा के यहाँ पर ये बोलेगा पहले नॉट इक्वल टू इस ब्रैकेट को तो ये 11 डबल इक्वल टू फाइव क्या हो जाएगा फॉल्स हो जाएगा। फॉल्स होने के बाद ये एंड लगाएगा इसके साथ में और यहाँ पे बोलेगा 11 is less than 10 तो ये भी फॉल्स है। तो जब ये दोनों फॉल्स होंगे एंड लगा के तो ये हो जाएगा ट्रू और उसके बाद और लगा के नॉट फॉल्स फाइनल ये फॉल्स होगा मतलब ये ट्रू हो जाएगा। तो ट्रू और ट्रू का आंसर क्या आ जाएगा? ट्रू। अब ये तो मैंने हर जगह ट्रू लिखा, लेकिन सिस्टम क्या रिटर्न करेगा इसका कोरिस्पॉन्डिंग नंबर तो हम जानते हैं ट्रू का मतलब ये रिटर्न करेगा क्या? वन। तो इसका जो आंसर आएगा that is your option number B. आप कमेंट कर सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट लगता है। हम आगे बढ़ते हैं। नाउ यहाँ पर ये बोल रहा है कि अगर आप देखो तो यहाँ पर फिर से एक कंडीशनल ऑपरेटर है। I equal to eight is greater than five then question mark ये मेरी कंडीशन है। Then hundred semi colon one fifty then again semi colon अब सवाल ये है कि जब आप कोई कंडीशनल ऑपरेटर लगाते हो तो पहले आप क्या करते हो? कंडीशन देते हो क्वेश्चन मार्क लगाते हो, उसके बाद ट्रू रिज़ल्ट जो आएगा वो आप मेंशन करते हो, कोलन डालते हो और उसके बाद फॉल्स को आप मेंशन करते हो सेमी कोलन। तो यहाँ पे हम डालते हैं ट्रू और फॉल्स के बीच में कोलन, और आपने यहाँ पे डाल दिया है क्या? सेमी कोलन, जो कि गलत है। तो ये आपको एरर शो कर देगा। एरर कब शो करेगा ये? कंपाइल जब आप करोगे इस कोड को। तो उस बेस पे अगर आप देखो तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ run time error, it should be actually you know it's not logical error 150 और 100। एक्चुअली ये रन टाइम को हम थोड़ा करेक्ट करेंगे और इसको हम बोलेंगे कंपाइल एरर, ठीक है, या कंपाइल टाइम एरर। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो एरर होगा, वो जो हमने यहाँ पे मेंशन किया कंपाइल टाइम। एक बार इसे रन करके भी देख लेते हैं। तो you can see ये हमारा कोड हो गया जो हम क्वेश्चन में अभी डिस्कस कर रहे हैं। हम इसे कंपाइल एंड रन करते हैं, मतलब बिल्ड एंड रन करेंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये मैं थोड़ा बड़ा कर दूं तो आपको शायद शायद क्लियरली विजिबल ना भी हो, but it is saying that red colour में कि expected colon before semi colon. So that is what actually your compile time error. So ये तो हुआ इस क्वेश्चन का आंसर। अगले क्वेश्चन को देखा जाए, यहाँ पर ये I guess फिर से नहीं, यहाँ पर ये क्या हो रहा है, कोलन हमने डाला हुआ है, ठीक है। तो ये एक्चुअली क्या बोल रहे हैं आप कि I equal to क्या करो, अगर 8 is greater than 5 है, अगर ये ट्रू होगा तो आई की वैल्यू 100 होगी और नहीं तो क्या हो जाएगा, मतलब 500। मतलब अगर ये कंडीशन ट्रू हुई इसका मतलब आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, 100। तो 8 is greater than 5 है मतलब ये ट्रू है, ट्रू है मतलब आई की वैल्यू क्या आ गई हमारी यहाँ पर 100 आ गई। अब इसके आगे यहाँ पे क्या कर रहा है, सीधे ये आई को रिटर्न कर दे रहा है, हमने यहाँ पे कुछ भी डिस्प्ले नहीं किया है। तो आउटपुट की अगर आप बात करोगे तो ऑब्वियसली यहाँ पर कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं हो रही है, तो आंसर तो इसका नो ही आउटपुट आएगा, ना 100 ना 150 ना 0।
ऑप्शन नंबर डी को देखें तो it is saying that no output, so the correct answer is what, option number D. लेकिन अगर यहाँ पर ये क्या होता, सी आउट आई होता, उस सिचुएशन में याद रखिए इसका आंसर क्या आ जाता है, हंड्रेड आ जाता है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हो सकता है हम ये सोचें कि i equal to eight is greater than five मतलब ट्रू हुआ, ट्रू का मतलब वन, तो i की वैल्यू क्या हो गई, वन हो गई। सो ऐसा एक्चुअली यहाँ पर नहीं होगा। तो I guess आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर ये फिर से आउटपुट की बात कर रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या है, k की वैल्यू टेन है, k equal to plus plus k double equal to eleven. तो देखो प्लस प्लस इस एक्सप्रेशन को अगर ये सॉल्व करेगा, ये असाइनमेंट है तो असाइनमेंट के पहले तो ये सॉल्व होगा। तो प्लस प्लस के का मतलब क्या हुआ, ऑब्वियसली ये इलेवन हो जाएगा। अब इलेवन को इलेवन से कंपेयर करेगा, आंसर ट्रू आएगा, मतलब के की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, वन आ गई। तो जब ये इसको डिस्प्ले करेगा के को, तो आंसर क्या दिखाएगा आपका, option number D. So this is how we can get the answer. चलिए इसको भी एक बार, इस एक्सप्रेशन को भी एक बार कोड ब्लॉक में रन करके देख लेते हैं। तो you can see ये है हमारा कोड जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं, इसे एक बार हम रन कर लेते हैं। So you can see it is showing us what one. So this is how we can get the answer. अगले क्वेश्चन को आप देखते हैं। नाउ यहाँ पर क्या है, x की वैल्यू वन हो गई, इसके बाद हमने वाइल लिया जिसके अंदर हमने x माइनस माइनस कर दिया, उसके बाद हमने यहाँ पे बोला सी आउट को x कर दो एंड रिटर्न जीरो। तो अब क्या होगा, x की वैल्यू कितनी है, वन है, इस लूप के अंदर जाएगा तो x माइनस माइनस मतलब ये क्या हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। जब ये जीरो होगा तो ऑब्वियसली ये इसके अंदर जाएगा, क्योंकि ये पहली बार में तो ऑब्वियसली जब ये वन था तो कंडीशन चेक होगी ना पहले, यहाँ पर कंडीशन चेक होने के बाद वैल्यू माइनस होगी। तो जब पहली बार ये चेक करेगा तो x माइनस, अब जब ये इसके अंदर जाएगा तब तक इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, और जब ये सी आउट एक्स करेगा तो ये रिटर्न करेगा, मतलब ये जीरो आंसर आ जाएगा इसका। उसके बाद आगे बढ़ेगा तो चूंकि x की वैल्यू अब जीरो हो चुकी है तो कंडीशन हो गई हमारी फॉल्स, तो इसका मतलब ये आगे चलेगा ही नहीं और आपको आंसर क्या मिल जाएगा इसका, that is option number B, क्योंकि जीरो का मतलब है फॉल्स और जब फॉल्स हो गया मतलब लूप चलेगा ही नहीं, राइट। तो इसका जो आंसर है that is option number B. आगे बढ़ा जाए, what would this code display when executed. Int main है, cout take backslash n then now. देखिए यहाँ पर बैकस्लैश एन के सामने एक और ये डाला हुआ है क्योंकि ये हमारा स्पेशल कैरेक्टर जिसको हम सी आउट के थ्रू डिस्प्ले कर रहे हैं। तो जब आप इसको डिस्प्ले करोगे तो it should be prefix with one backslash. कोई भी अगर आप यहाँ पर इन्वर्टेड को भी डिस्प्ले करना चाहते हैं तो बैकस्लैश आप कर सकते हैं। अब इसको आप डिस्प्ले करोगे तो ये पूरा का पूरा टेक दिखाएगा, बैकस्लैश एन आ जाएगा यहाँ पे एज ए कैरेक्टर, और उसके बाद ये नाव लगाएगा विदाउट एनी स्पेस। तो जब आप इसको रन करोगे तो ये जो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे दिख रहा है, इस टी को प्लीज, ये ग्रामर की वजह से ऑटोमेटिकली हो जाता है, समय की कमी की वजह से करेक्ट नहीं कर पाए तो इसको आप करेक्ट कर लेंगे, राइट। तो ये ऑप्शन सी जो है इसका आई मीन करेक्ट आंसर दिखाई दे रहा है हमें। आगे बढ़ा जाए, अगले क्वेश्चन को देखा जाए। यहाँ पर ये बोलता है कि डिस्प्ले आउटपुट, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये एरे है जिसको हमने इनिशियलाइज किया, तो ये पांच साइज का एरे बना, इसकी ये वैल्यूज हो गई। अगर आप सी आउट एक्स करोगे तो क्या दिखाएगा, देखो इंटीजर एरे जो होता है ठीक है, आपने लिया x, अब इसके अंदर जो वैल्यूज हैं इन वैल्यूज को आप इसके इंडेक्स के मदद से क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। अगर आप केवल x को लोगे तो ये डायरेक्टली किसी भी इन वैल्यूज को पॉइंट नहीं करेगा, बिकॉज हम बात कर रहे हैं इंटीजर एरे की। ये क्या करेगा, एक अपना जो भी इसका एड्रेस होगा वो हेक्साडेसिमल कोड में कुछ भी हो सकता है, उसको ये क्या कर देगा, यहाँ पे रिटर्न कर देगा। तो उस बेसिस पे अगर आप देखोगे तो ये जो हेक्साडेसिमल कोड यहाँ पे दिख रहा है आपको ऑप्शन नंबर सी में, उसको ये क्या कर देगा, यहाँ से आपको रिटर्न करके दिखा देगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा that will be your this zero into ये जो हेक्साडेसिमल कोड यहाँ पे लिखा हुआ है, right. So this is how we can get the answer. हाँ, अगर ये यहाँ पे एक्स जीरो होता तो फिर ये वन दिखा देता, या लूप या किसी भी तरीके से आप वैल्यूज को यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते थे, राइट। तो ये तो बात हो गई हमारे इस क्वेश्चन की। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, डिस्प्ले आउटपुट, इंट मेन है, एक्स फाइव लिया, यहाँ पर ये one two three four five किया, सी आउट एक्स कर दिया। आई गेस ये क्वेश्चन हमारा फिर से रिपीट हो गया, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दिस। आगे बढ़ते हैं। Now here you can see हमारे पास ये एक फंक्शन है। यहाँ पर आप देखोगे ये जो फंक्शन डेफिनेशन, इसमें ये कॉल बाई रेफरेंस है सी वन और ये सी टू जो है डिफॉल्ट पैरामीटर है, ठीक है। उसके बाद ये कोड यहाँ पे लिखा हुआ वो एग्जीक्यूट करना है। मेन में अगर आप जाओ तो P one equal to twenty और P two equal to four है। फिर ये कॉल किया पोजीशन को, फिर पी वन पी टू की वैल्यू क्या होगी, फिर दोबारा इस पोजीशन को कॉल करेंगे पी टू पी वन को, तो पी वन पी टू की वैल्यू क्या होगी। तो मैं इस पी वन और पी टू की वैल्यू को ऊपर ले लेता हूँ। सो प्रेजेंटली we है P one equal to twenty और पी टू इक्वल टू हमारे पास क्या है, फोर है। अब यहाँ पर ये जो सी वन है, जब आप एंड सी वन करोगे, देखो जब आप इस कोड को एग्जीक्यूट करोगे तो ये पोजीशन जब कॉल होगा तो हमने सिर्फ पी वन को पास किया, तो पी वन को पास किया मतलब सी वन जो है C one equal to P one equal to twenty हो गया ना, क्योंकि ये कॉल बाई रेफरेंस है तो ये दोनों एक ही एड्रेस को पॉइंट करेगा, मतलब ट्वेंटी के एड्रेस को। अब सी टू जो है वो ऑलरेडी हमारे पास कितना है, यहाँ पे तीन है। अब यहाँ पर ये बोलता है इंट वाई को ले लिया, C one plus equal to two, तो इसका मतलब C one plus equal to two मतलब ये दो से इसको इंक्रीमेंट करेगा, तो ऑब्वियसली ये ओरिजिनल वैल्यू ट्वेंटी टू चेंज होगी, मतलब पी वन चेंज हो जाएगा। अब दोबारा C two plus equal to Y कर रहा है तो ये कुछ एक्सप्रेशन अजीब ही सा दिख रहा है, C two equal to C two plus Y, तो ये एग्जीक्यूट होगा, लेकिन वाई के में तो हमने कुछ डाला नहीं है, तो फिलहाल इसको हम यहीं पे ड्रॉप करते हैं, ये अभी होल्ड करते हैं। तो पहला जब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुआ तो P1 की वैल्यू 22 हुई और P2 की वैल्यू 4 ही है। तो यहाँ पर आप सी आउट P1 करोगे तो ये 22 दिखाएगा, P2 करोगे तो ये 4 दिखाएगा। दोबारा जब इसी फंक्शन को ये कॉल करेगा तो आप देखो यहाँ पर आ, P2 और P1, अब पलटी मार दिया इसने, तो यहाँ पर अब क्या हो गया, अब जो है C1 जो पॉइंट करेगा वो किसको पॉइंट करेगा, P2 को, जिसकी वैल्यू क्या है हमारी 4 है, और P1 as it is हमारे पास कितना है 22।
तो दोबारा से जब ये इसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट करेगा टू से, तो अब जो सी वन इंक्रीमेंट होगा टू से तो ये सिक्स इंक्रीमेंट होगा, मतलब पी टू सिक्स होगा और पी वन में यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं आ रहा है। तो नेक्स्ट टाइम जब ये वैल्यू डिस्प्ले करेगा तो क्या दिखाएगा यहाँ पर, पहले ये पी वन दिखाएगा मतलब वो ट्वेंटी टू दिखाएगा और पी टू क्या दिखाएगा, सिक्स दिखाएगा। यहाँ पर क्या था, ट्वेंटी टू और फोर था, ठीक है। तो आंसर क्या आया हमारा, ट्वेंटी टू कॉमा फोर और twenty two comma six. So this is how we can get the answer of this question. हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर यह बोलता है कि find the output of this code. अब यहाँ पर a equal to A five equal to one किया, साइज हमने फाइव दिया, तो केवल एक ही वैल्यू जब आप डालोगे तो जब आप ड्यूरिंग इनिशियलाइजेशन वैल्यू डालते हो तो ये पहला तो वन होगा, zero one two three and four, total five size हो गया। बाकी सब में ये क्या कर देगा, बाय डिफॉल्ट जीरो डाल देगा क्योंकि हमने एक ही वैल्यू पास की। अब b equal to zero, c equal to zero डाल दिया, ठीक है, ये b zero है, c equal to zero है। जीरो से स्टार्ट करके लेस देन फोर तक चलेगा, b plus plus, ठीक है, मतलब zero one two three four तक चलाएगा और उस दौरान ए बी को ये रन करेगा। तो ए बी का मतलब A zero, A one, A two, A three, four को दिखाएगा। तो आंसर इसका क्या आएगा, यहाँ पर ये जो हमने वैल्यू डाली है one zero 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 zero. So this is how we can get the answer of this question. अगला क्वेश्चन देखा जाए, हाँ, यहाँ पर ये बोलता है ये टाइप डेफ से रिलेटेड है। अब टाइप डेफ बूल इंट, देखो टाइप डेफ का मतलब क्या हुआ कि आप अपना खुद का कोई you know data type define करना चाह रहे हैं। तो आप अगर इंट एक्स ले लेते हो तो मतलब ये एक्स नाम से आपका डेटा टाइप हो गया। फिर एक्स ए करोगे तो एक वेरिएबल होगा जो एक्स टाइप का होगा, एक्स टाइप का मतलब इंटीजर टाइप का, जिसमें कि आप एक नंबर स्टोर कर सकते हो। अब यहाँ पर आपने तो बोला कि चलो बूल को आप चेंज करो किस नाम से, इंट नाम से। अब इंट तो ऑलरेडी कीवर्ड है, तो भाई आप अगर अपना कुछ बना रहे हो तो उसके लिए आपको इसमें आइडेंटिफायर चाहिए ना, मतलब आप यूजर डिफाइंड कोई नाम रखना चाहिए था आपको। आपने इंट कर दिया तो ये क्या करेगा, एक्सेप्ट ही नहीं करेगा और आपको दिखा देगा क्या, कंपाइल टाइम एरर। तो इस क्वेश्चन को जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो ये आपको कंपाइल टाइम एरर शो करेगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर ये बोलता है इसका आउटपुट प्रोड्यूट, आप प्रोड्यूस करिए। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये क्वेश्चन हमने यहाँ पे पहले भी डिस्कस कर लिया है। एक मिनट मैं इसे चेक कर लेता हूँ। ऑल राइट, हमने इसे पहले भी डिस्कस कर लिया है, तो I am sorry for this, ये क्वेश्चन फिर से यहाँ पे रिपीट हो गया। तो आप क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लीजिएगा एक बार फिर से इसके लिए। तो मैं आगे बढ़ के नेक्स्ट क्वेश्चन को देखता हूँ। यहाँ पर ये बोलता है कि इंट मेन लिया, लॉन्ग में टू थाउजेंड है, रिजल्ट मेरा जीरो है। आपने एक लूप रन करना शुरू किया यहाँ से। So result into equal to ten, int digit equal to num mod four, result plus equal to digit num by ten, while number C out result और उसके बाद रिटर्न जीरो। ये क्वेश्चन आपके हवाले है दोस्तों, आप इसे अपनी ओर से सॉल्व करें, आप इसे देखें, सॉल्व करें और बताएं कि इसका करेक्ट आंसर टू होगा, ट्वेंटी होगा, टू थाउजेंड होगा या ट्वेंटी थाउजेंड होगा। तो आप अपनी स्क्रीन को पॉज करके इसे सॉल्व कर सकते हैं और मुझे कमेंट करके बता सकते हैं what is the correct answer of this question.
अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Here it is saying that कि ये जो कोड है देखें, आपने इंट एन लिया जो कि ग्लोबल है मेन के ऊपर, फिर आपने सी आउट किया n double equal to one करोगे तो क्या रिटर्न करेगा, और एन एंड वन करोगे तो क्या आंसर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो बात ध्यान देने वाली है, आइडियली जब आप सी प्रोग्रामिंग करते हो ना, तो सॉरी सी प्लस प्लस की हम बात कर रहे हैं, तो कोई भी वेरिएबल लेते हो और अगर आप उसको डिक्लेयर करके छोड़ दोगे तो बाय डिफॉल्ट उसके अंदर कोई भी जंक वैल्यू हो सकती है, ठीक है। फिक्स नहीं है कि वो जीरो ही हो, या ये भी हो सकता है कि उसमें प्रीवियसली कोई उस एड्रेस में वैल्यू असाइन हुई होगी, वो भी हो सकता है जिसे हम जंक ही बोलते हैं। लेकिन जब आप किसी वेरिएबल को ग्लोबल बना देते हो, जब कोई ग्लोबल वेरिएबल आप डिक्लेयर करते हो ना, तो सी प्लस प्लस उसको जीरो से क्या कर देता है, इनिशियलाइज कर देता है। तो यहाँ पर जो एन की वैल्यू होगी वो हमारी जीरो हो जाएगी। तो जब आप जीरो को कंपेयर करोगे इक्वल टू वन से, तो ऑब्वियसली ये आंसर आपको क्या देगा, जीरो देगा। अब जीरो एंड वन करोगे तो भी ऑब्वियसली जीरो का मतलब फॉल्स ही हुआ ना, तो भी आंसर आपको क्या रिटर्न करेगा, ये जीरो। तो based on this we can say इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is option number A. इस कोड को एक बार हम अपने कोड ब्लॉक में चल के एग्जीक्यूट करके देखते हैं। सो आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ये हुआ हमारा कोड। चलिए इसे कंपाइल एंड रन करके देखें। तो आप देखें यहाँ पर आंसर आ रहा है zero zero. So this is how we all can understand answer of this question. तो ओवरऑल ये थे आज के हमारे इस सेशन के total 25 find the output based question, जिसमें एक क्वेश्चन हमारा कम रह गया, रिपीट हो गया। एनीवे नेक्स्ट सेशन में जब हम फर्दर इसकी, इसी सीरीज को कंटिन्यू करेंगे उसमें हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन जरूर ऐड कर लेंगे। आज के सेशन में यहीं तक, अगले सेशन में मिलते हैं नए चैप्टर, नए सॉल्यूशन, नए MCQ, न्यू वीडियो के साथ में। तब तक चैनल पे बने रहिए, इन वीडियोस को देखते रहिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लीजिएगा तमाम डिफरेंट टॉपिक्स के you know video tutorials के लिए, MCQs के लिए, नोट्स के लिए, एक्सरसाइज के लिए। और साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें मेरे चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को भी आप प्रेस करके ऑन कर सकते हैं। Thank you for watching this video. यदि आप भी EMRS PGT computer science that is Eklavya model school के PGT computer teacher की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी प्रैक्टिस के लिए मेरी इस ई बुक को परचेस कर सकते हैं at the cost of 239 rupees. और इस ई बुक में मैंने 1000 से ज़्यादा MCQs बनाए हैं, प्रिपेयर किए हैं, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। आपका जो सजेस्टेड सिलेबस है, जो कि काफ़ी हद तक KVS के रिक्रूटमेंट के लिए जो सिलेबस सजेस्ट किया गया था उससे मैच खाता है, उसकी ही बेसिस पे हमने ये ई बुक प्रिपेयर की है, जिसमें कि एक-एक चैप्टर की बेसिस पे हमने सारे क्वेश्चंस को सेपरेट रखा हुआ है। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, जैसे कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग, जिसमें problem solving, getting starting with Python, string in list, list in Python, dictionary in Python, tuples. Similarly part two में functions, Python modules, file handling, then CSV files, then database management, आप उसे भी देख सकते हैं तीन पार्ट्स में। कंप्यूटर नेटवर्क के तीन chapter, data handling in pandas जिसमें सीरीज, डेटा फ्रेम, पाई प्लॉट को अलग अलग हमने रखा है। Similarly society laws and ethics, then computer system and organisation, emerging trends, computer system and organisation. तो ये आप देख पा रहे होंगे इन सभी के MCQs चैप्टर वाइज आपको मिल जाएंगे, जो कि इसके पहले हुए KVS के एग्जाम में भी काफ़ी हेल्पफुल रहे हैं। इस ई बुक को KVS में भी काफ़ी सराहा गया है। इस ई बुक को परचेस करने के लिए आप मेरी वेबसाइट techtipnow dot in पे जाएं। आप उस पे इसके होम पेज में ही आपको हल्का सा स्क्रॉल डाउन करने पर EMRS KVS जैसे आप देख पा रहे होंगे कि डाउनलोड ई बुक का ऑप्शन प्राप्त हो जाएगा। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे मेरे इंस्टा में जो स्टोर पे, और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये रही वो ई बुक जिसे कि आप परचेस कर सकते हैं, बाय now कर सकते हैं। जैसे ही आप परचेस करेंगे आपके पास ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगी। किसी भी तरह की प्रॉब्लम आने से आप मुझे ईमेल के जरिए कांटेक्ट कर सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा।